हाई गाईज वोकुम बैक टो माय व्लॉग्स तो आज हम आ गए हैं उस जगर जिसका हमें बेसबरी से इंतसार था फिलहाल तो ओपन होगी है अभी हम लोग चल रहे हैं अंदर आज जो है ना शाजाया को हम अपने साथ लेकर आए हुए थे हमने सुचा एक बार ले चलते हैं गुमाते हैं देखते हैं कि बच्चों को बाहर ले जाके गुमाना क्यारी करके शॉपिंग वगरा करने का एक्स्पीरियंस कैसा होता है जो की बड़ा मुश्किल है तो फिलहाल तो अभी हम लोग अंदर एंटर कर रहे हैं तुरंट तुरंट और स्टोर का और ये स्टोर न वो काफी अच्छे कलेक्शन थैनके पास बहुत हैं तो जो हम लोग नहीं पेहन सकते हैं जो वेहतिन पेहन तेम उनके लिए काफी अच्छा है फोट वेर्स भी बहुत तहारे थे बहुत अच्छेह थे और प्राइज जो है वो इजनेबल झाल झाल अभी आगया थे हम लोग फर्स फ्लोर पे और यहां पे वुमिन्स के लिए काफी अच्छे कलेक्शन थे बहुत जादा अच्छे नहीं थे बठाथ थे लेकिन मेरे हिसाब से जितना हमने देखा कुछ खास नहीं थे और यहां पे शाजभ बच्चों के कपड़े काफी अच्छे थे नो डाउन काफी अच्छे कलेक्शन थे यूनिक थे और शाजभ देखिये कैसे यहां पे सलिक कर रहा इतना क्यूट लग रहा था अधिन काफी यहां पे यहां पे जो थे सारे मेंस वीर थे और यहां पे वो शिर्ट भी थी जो बिग बॉसन में समर्थ और अभी शेक ने पहनी थी वो दोनों कलेक्शन यहां पे थे और इसी फ्लोर पे होम ड़कॉर से रेलेटेड भी चीज़े थी तो वह आप देख तो अभी हम अच्छे से घूम चुके हैं अभी हम लोग जा रहे हैं जूडियो क्योंकि हम शाजाब को लेकर आये थे तो हमने सोचा था कि इसके साइस का ड्रेस जो है इसको गिफ्ट कर देंगे इसका बर्दे गिफ्ट अभी थक पेंडिंग है तो हम लोग फट अफट से हमने यहां से आज इस गिफ्ट भी स्किप कर दिया नहीं लिया अच्छली हमने वेस साइट में भी देखा था बट स्वेल ने बुला एक बार जूडियो विजिट कर लेते हैं क्योंकि हम लोग हमेशा से यहां से बच्चों के लिए लिया है खुद के लिया है तो अच्छे कलेक्शन से रहते हैं तो हमने सोचा कि एक बार दोनों जगे देख लेते हैं जहां पर बैठर होगा वहां से लेंगे तो हमने रिसाइड किया कि हम वेस साइट सही ले लेंगे इसके बाद बाहर निकलते ही हम लोग यहां पे खाने लगे हैं फ्रूट चाट और फिर इसके बाद आ गया थे हम चौक शाजब को घर देने के बाद क्योंकि उसके खाने का भी टाइम हो गया था और यहां से हमें लेना था आर्टिफिशल प्लांट तो यह शौप काफी अच्छी मिल गई हम लोगों को अक्चली संडे था तो सारी शौप बनती तो यह उपन थी यहां प के घर पोशने के थोड़ी देर बाद भाई साव आ गयते और यह देखिए ना का प्यार शाजब के लिए वह अंडे लेकर आये थे कि वह बॉयल करके खिलाए थंडी का टाइम है सर दी ना उसे इसलिए फिर नेक्स डे हो गया और अभी हम लोग शाम में रडी हो गया थे ब वो जो है ना इंडोर रहता है सूख गया था समझ नहीं आता कि उसको कितना कप पानी देना तो इसलिए हमने पर्मनेंट सल्यूशन डूदा और हम आटिफीशल ले आया है इसका पॉर्ट नहीं है तो कर हमने आपको दिखाया भी नहीं था तो हमने सुचा भी आपके साथ शेयर कर देते हैं और बस हम लोग निकली रहते हैं निकली रहते हैं इसका पॉर्ट लेने के लिए देखते हैं शायद कुछ अच्छा मिल जाए कल महां पर था उसके पास एक ही ऑप्शन था वाइट कलर का वह भी अच्छा लग रहा था लेकिन हमने सोचा कि थोड़ा और देख लेता है हो सकता उससे बेटर मिल जाए तो वही ले लेंगे जाकर कुछ दूसरा ढूनेंगे और लेकर आएंगे तो अभी साड़े-चार हो रहा है कल के बाद अब जो है वो व्लॉब कंटिन्यू हो रहा है तो अभी निकलते हैं थोड़ी तेर में यह शॉप कर ऐली म बट यहां से हम लेकर तो जाते वो बड़ा वाला पॉट लेकिन वो हमारे बजट में नहीं आ रहा था बहुत जादा कॉस्ली हो रहा था और हमें थोड़ा कम बजट का ही चाहिए था तो यहां पे हमने पहले उनसे परमिशन ली कि हम वीडियो शूट करें या ना करें उन् लेकिन फिर हमने सोचा कि खाले हाथ जाना भी अच्छा नहीं लगता यहां से तो यहां से हमने एक छोटा पॉट यह जो अंकल क्लीन कर रहा है यह ले लिया था और फिर उसके बाद हम लोग निकल गए दूसरी जगे यहां पे आ गए हम कंपनी गार्डन के जर्स सामने ही निर्सरी भी है और प्लांट पॉट्स वगेरा काविया धेर सारे रहते हैं तो हमने सोचा यहां डारेक्ट चलते हैं और कुछ ना कुछ आप्शन मिल जाएका प्लास्टिक में ही तो यहां पे हमें जो है ना हमारे काम की चीज़े मिल गई थी यह ना लंबा वाला ना जो जो यह ना है कि आपको यह वाला कुछ दो हराओ जो हराओ नहीं तेंगे लेक्ट दो हराओ दो हराओ जार कि दो हराओ जार झाल झाल तो हमने भी इनको पूछा कि आपे कुछ खाने के लिए और फिर इसके बाद हम लोग आगे बढ़े तो यहां पे हमें अमरूद दिखा तो हमने यहां से अमरूद लिया और फिर इसके बाद हम लोग पहुच गए घर जो शॉप थी ना क्या नाम था उसका सजावत वहां से हमने यह वाला पॉट लिया है और फिर यहां पे पॉट देखने गयाते ना वहां पे यह एक प्लांट लिया था हम लोगोंने और इसको भी हमने यहां पर रख दिया सब्सक्राइब में ड्रोर गंदा है बहुत डस्ट आया हुआ है यह कुछ ऐसा लग रहा है चोटा सा क्यूट सा थोड़ा एक दू प्लांट और कुछ यह प्लांट या कुछ भी डॉक्ट और आइटम इदर आ जाएंगे ना तो अच्छा लगेंगे और यह रहा पॉट रात में सडिनली बाहर से वाजे आने लगी तो हम दौड कर गए कैमरा ओन करके कि देखते हैं क्या हो रहा है तो बाहर ना पूरा यह धुआ धुआ हुआ हुआ था हमें तो सबसे पहले फील हुआ कि शायद आग लग गई है लेकिन बात में सुहल ने बताया कि यह आग नह पारने की दवा है जो वो स्प्रे करके गए हैं और वो भी इतनी ज्यादा कॉंटिटी में तो यह था तो बस इसी धुएं के साथ हम इस व्लॉग को भी एंड कर रहे हैं हुप आपको पसंद आया होग अगर पसंद आया तो प्लीज डू लाइक शेर और सब्सक्राइब टो कुछ लोगों की शिकायत है कि मेरे व्लॉग अब अच्छे नहीं आ रहे हैं तो उनसे हम बस यही कहना चाहेंगे कि हम ना चीजे क्रियेट करके व्लॉग नहीं बनाते हैं जो मेरी जिन्दगी में चल रहा हता है वही हम आपके साथ शेर करते हैं